हेलो दोस्तों आज हम बात करेंगे भूटान की भूटान एक हिमाले में दक्षण परवत के दक्षणी यह कि निचे इस तर पर एक छोटा सा और बहुती सुन्दर देश हैं भूटान एक बहुती रहसे महीं और अद्बुत देश हैं जो भारत और चीन के मद्य में इस्तित हैं दोस्तों भूटान अपनी चीजों में परिपूर्ण है प्रयावरण के इसाब साब देखा जाए तो रक्षा में भूटान संबेदानिक दाई तो उनका एक सुरक्षा का भूटान की जो राजदानी है वो थिंपू में जो बहती बहुत सुंदर हैं काफी सुंदर है जैसे मैंने आपको दिखाए विकीपीडिया में सौर्ट में आप में में आपको दिखा रहा हूं ये किसी एक स्वर्ग से कम नहीं है दोस्तों तो भूटान में ऐसे बहुत से गूंशी ओँ कर सकते हैं अपने जो हमारा वेकेशन हम लोग काफी अच्छा बना सकते हैं समय में समय में ऐसे बहुत सरे लोग होते जो भूटान में यात्रा है को पसंद करना हूं चाहते हैं वहां पर तो उनके le यहां पर जो मेन प्लेसे से घ्वhouमने के लिए चले हैं तृमपू हैं जहां पर मैने आपको बताया है ठीक है और यह वहां में दिस्क्रिप्शन करहां के कलचर है और यह आप जा सकते हो पारो में आप जा सकते हो ठीक है और तृमगासो पारो, ट्रॉंगासो में जा सकते हो, फोव, बीजाखा में जा सकते हो, फुट सॉलिंग में जा सकते हो, त्री सिंगां में जा सकते हो, इनके नाम भी थोड़ा डिफरेंट है, तो मैं आपको इसक्रीन में ऐसे करके दे रहा हूं, तो आप यहां पर रेट करके आप गूगल पर भी सर्च कर लेना आपको अकर ब्लोग अगड़ा देखने हैं आपको तो दो चलाद दर्रा है बाटूंग है वहाँ पे भूटान में खाने के लिए भी बहुत फेमस है भूटान में जो रहने की जगे आपको आगे बताएंगे हम लोग भूटान में जो है रोचकतते हैं एक छोटा सा देश तो हैं यहां पर और यूदो काफी वहां पर सिमिलरेटीज हैं इंडिया और नेपाल से वहां पर जो मिलता वहां पर और भूटान एक लैंड ओफ दर्यागन के नाम से भी जाना जाते हैं भूटान दुनिया में ऐसा नो कारबन नेगटिव देशों में जहां पर एक तंबावगु की बिकरी पर पावंदी है बूटान एक ऐसा देश है जिसमें कोई भी आपनिवेसिक इत्यास नहीं है मतलब वहां पर सासन का कोई बड़ा वो नहीं रहा है बूटान एक ऐसा मातर देश हैं जो की 70% जंगल आपको मिलेंगे अब भूटान में जो लोक प्रियाटा की स्थाल है जो टूरिस प्लेस है ठीक है तो मैं आपको बताया वहां पर थिम्पू भूटान की एक राजदानी है हिमाले की सबसे उमची परवत बालों में से बसा हुआ है सहर भूटान में बहुत ही सबसे भूटान की सबसे बड़े सहर में से एक है और जो की राजदानी है मैंने आपको बताया है और यह बहुत क्यूंस है सुनदर सहर है रेदक नदी के टथक время इस ठीट है यहाँ फ्रेद्क नदी है वह भी यहां पर है तो आप यहां पर भी जा सकते हैं यहां पर प्राकर्ण्थ साई उसका द्रिख्यsm अशोड़ी परवतिती् से जो प्रमप्रा और सांस्कृतियों परदर्शित करती है थिम्पू दुनिया के एक मात्रदेश हैं जहां पर ट्राफिक लाइट नहीं है तो यहां पर आपको ट्राफिक लाइट नहीं मिलेगा आपको अधिम्पू भूतान में सबसे लोग प्रिया प्रेटन स्थल हैं और यह ठीक है मॉमरियल चौर्टैन है और आपको डैंचो लिंग्स है पैलेस है क्लोक टावर मिल जाएंगे आपको और मोती थांग यहां पर है टाकिन पिजर्व है बहुत सरे जगें थिम्पू में यहां पर आप घुम सकते हों फिर पारो हैं पारो को तो आपने सुना यहां पर हैं ट्रैकिंग अगरा करते लोगे आपर पारो जो भूटान में हैं बहुत मसूर सहर है पारो भूटान के महत्योपण और खूप सुरज जगें जहां पर थिम्पू के बाद पारो भी जा सकते हो और यहां पर भरे इनो जंगल है हर्याली से भी घिरा हुआ है पारो एक प् जगह में से एक है क्योंकि हमें इसा प्राचिंता अथ्यासिक इमारत इसे जो इमारत हैं पर काफी पुरानी यह इसलिए सेहर को एक शेरों में भी कहा जाता है कि आपर घूमने लाइक पवित्र जो दरसने इस तरह हैं देखने को मिलते हैं यहां पर सास्कृतिक तौर पर बहुत फेमिस हैं प्राक्ति सुन्दर्त तो हैं यहां पर जब पहाड़ों गरा हैं तो जो आज उनी जीवन सहले और रंगीन है प्रमप्राओं को पूरी तोर से पर्दिसित करता है प्रोंगासा है ठीक है तो ट्रोंगासा भी यहां पर आप जा सकते हो बोटान में एक लो अपर जीखा यहां पर थोड़ा इनके टफ नाम सोते थोड़ा सा तो भूटान में देखने लायक जगे-जगे में सामिल होते तो यहां पर आप जा सकते हो काटोरी में आकर भी एक घाटी है जो यहां पर एक जगे हैं यहां पर आप जा सकते हो food solid foot solid fish छाफ एक खूब सूरत एक परेटर ने स्थाल है यहां पर भी यहां पर हिमाले प्रवद माला के जो है वहां पर भी आप भी खूब सूरत नहीं जा रहा है यहां पर यह भी अपने सांस करती स्वंदरत्र के लिए जाना जाता है राकृतिक सुनलता है आधारशिक हैं यहां पर आप जा सकते हो अर दिंग में दोरणजी रास्टा अध्याना यहां पिल अध्यान आप जा सकते हो यहां पर देखने लाइक जगह जो सामील है परवार और दोस्तों के साथ में जा सकते हो आप यहां पर उद्यान बूटान के सबसे बड़ा एक राष्ट उद्यान है जो मिलता के लिए काम आता है करीबन और 436 वर किलोमेटर के एरिया में फैला वह काफी बड़ा है और इस राष्ट उद्यान की स्तापना जो हुई थी वहांपे 1974 में किया गया था इस उद्यान की जो इस्तापना करने के मुख्या उद्यसे थे विलुबत जानवरों की रक्षा करना वर्तवान समय में जो राश्ट्य उद्यान है आन्तरगत बंगाल भारत्य तेन दुआ गोरेला संभार मलजोग ऐनिमल्स उनको सेब करने के जो पड़ जाती है उनको सेब कर कर सकते हो आप यहां पर बहुत अच्छी जगे आप अधर इंट्रेस्टिंग ब्लोग आप सर्च कर सकते हो यह ठीक है दो चुला धारा दो चुला दर्रा भूटान में एक सबसे आकर सक इस्तान का जो स्वरूब है एक पहाड़ी जो की एक भूटान में थिम्पु एन पुना के बीच में इस्तित हैं वाडूंग पूंडांग भूटान में एक लोग लोग परे सेहरों में से यह भी एक हैं यहां पर भूमने जा सकते हूं यहां पर प्राचीन मंदिर सुन्दर गाउं आश्रजने मठ हैं वहां पर वनेजीव हरा भरा हर्याइली प्राचीन भवेदर ऐसे बहुत सारे यहां जगह है मैं कि रहे बहुत थी सांदर यहां पर हम यहां पर जानवरों के लिए जो परट्जाटिय है इन के लिए काफी लोग आप संद करते ीität लॉजव पांड़ा नीली लागेगे यहां पर बोटार में खाने के लिए जो फेमस है वह बहुत ही अच्छे जगह है हमाँ पर सूजा चाई जो चाय है यहां पर यक्ष रकम जो यहां पर आप खा सकते हो ठीक है और अमार दस्ती थुक्पा सामू दस्ते केवा दिर्सी पासगा पाई जसा अमारो बहुत सारे हैं पूता लोम बहुत सारे है यहां पर आप जासकते हो झो जो भूटान में रुकने की जगह हैं इसके साथ साथ उन्हों बूटान में भूमने का जो सही समय है आप पूरे साल ने पर आप अपनी सुझाइप है पूरे साल के सुlt रिओन यदि आपको में टाने जाना है तो आपको बटादे कि पूटान जाने के के लिए सबसे अच्छा समय मार्च मैं यानि बसंद का महाँ होता है जिसमें समय प्राकर्तिक और द्रिश्य और सुन्दरता देखने के लाइक होती है सितमर और नॉमबर का महीना भी भूटान की यात्रा करने के लिए अच्छा माना जाता है क्योंकि इस दोरान सलद रितू होती है ठंडी ठंडी हवा चलती है और मौसम भी भूटान के अदबुद द्रिश्य को परसुत करने को यात्रा अच्छी होती है यहाँ पर रेल मार्ग भारत से भूटान जाने के लिए सीधा रेल मार्क सुभीत उपलाद नहीं है परन्तु फिर भी रेल मार्क के मादम से भूटान जाया जा सकता है अब भुटान जाने के लिए भारत के लिए भी रेलवे स्टेशन से सिलिकुडी, न्यून जल पड़ुगुडी से जा सकते हैं, न्यू अली, पुरद्वार या हासीमारा रेलवे स्टेशन के लिए ट्रेन ले सकते हैं, फिर उसके बाद सड़क के मार्क जय गाउं होते हुए भुटान में सहरों में यात्रा कर सकते हैं, हवाई यात्रा भारत से भुटान जाने के लिए सबसे अच्छा और सुविदर जनक हवाई मार्क हैं, भारत से दिल्ली, कोलकता, बैंगलोर, गोहाटी और अन्य प्लेसे से अंत्रेस्टे उडाने भड़ी जाते हैं और आप यहां जा सकते हों, सड़क मार के मादम से पूरा जा सकता है, और भारत में भुटान जाने के लिए बसों की सुविदर उपलग हैं, जो की भुटान के लिए साज अंत्रेस्टे सिमा साजा करते हैं, शिलीकूरी भारत का सब्सक्राद से नजदीक भारते सहरा हैं, इस सहर में जाए का लिए बस ले सकते हैं, बुटान कैसे गुमें, बुटान खुमने के लिए, यदि आप बुटान कुमने का प्लान करें तो आपके मन में यहां परसन जअरृर आ आए होगा कि जाकर कैसे गुमें, admired को बता दे तो यहाँ आपका यातरा में मंगल में होने के लिए अच्छा रहेगा ठीक है भूटान घूमने के खर्चा यदि आपको घूमने के यहाँ पे सबसे अच्छा खर्चा यातायाद में लगेगा इसके बाद भूटान में रहने खाने पीने घूमने खरीदारी करने इत्यादी क चीजों में खर्चा लगेगा तो इस हिसाब से यदि आप अपने फैमिली या दोस्तों के साथ में भूटान की यातरा करते हो तो कम से कम 15 से 20 जार उपे तक कर खर्चा लग सकता है इस खर्चा में आपकी जरूते हैं कि अनुसार कम या जादा भी हो सकता है अगर आपको लग आपने जरूत की चीज़ें जैसे कि कपड़े दवायां पानी जो तल जो है ठीक कुछ रखे हो ठीक है इस तरह की से यदि आप भूटान की यातरा कर रहे हैं तो आप अपने असाथ में इस चीज़ों को जरू रखे तो आप जो राजदानी है खिंपो या अधर जो पलेसे की तोड़ा हमने तो आप जब हवाई मार्क से जाते हो तो अद्बूत नगर होता है तो दोस्तों अगले वीडियो में मिलते हैं आपको लाइक और शेयर चलूर करें